Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चटपटा और स्पाइसी नींबू और हरी मिर्च का अचार। ये बहुत ही कम Ingrediants में और बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाता है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी रेसिपी पे अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें। अचार बनाने के लिए मैं यहाँ पे 7 नींबू ली हूँ, 200 ग्राम हरी मिर्च ली हूँ, नमक मैं टेस्ट के अनुसार यूज करूँगी, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली हूँ जिससे अचार का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। मैं सभी Ingrediants और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। अचार बनाने के लिए मैं सबसे पहले नींबू और हरी मिर्च को अच्छे से धोकर 2 घंटे तक धूप में सुखा ली हूँ और हरी मिर्च का डंठल निकाल दी हूँ। ध्यान रहे नींबू या हरी मिर्च में मॉइस्चर ना हो। और इसे मैं इस तरह से स्लिट करके रख रही हूँ। यदि मिर्च थोड़ा लंबा है तो उसे बीच से कट कर दूँगी मैं। आप अपने पसंद का कोई भी शेप में हरी मिर्च को काट सकते हैं। इसी तरह मैं सारी मिर्च को काट कर तैयार कर लूँगी। सारी हरी मिर्च को मैं काट के रख ली हूँ। अब मैं नींबू काट लूँगी। अब मैं नींबू काटूंगी। मैं यहाँ पे 7 नींबू ली हूँ, जिसमें से 4 नींबू का मैं रस डालूंगी अचार में और 3 नींबू को काट कर मैं मिर्च के साथ अचार में डाल दूंगी। एक नींबू से मैं 8 भाग करूंगी। छोटे छोटे टुकड़े में करके नींबू डालेंगे तो अचार बहुत ही टेस्टी लगेगा। ये देखिए, मैं एक नींबू का 8 भाग कर ली। इसी तरह मैं सारे नींबू काटूंगी। सारे नींबू को मैं काट के रख ली हूँ और सभी नींबू से ये देखिए मैं बीज निकाल दी हूँ। अब मैं बचे हुए नींबू का रस निकाल लूँगी। नींबू का रस निकालने के लिए सबसे पहले मैं सभी नींबू को आधे आधे भाग में डिवाइड कर लूँगी और इसके बाद मैं ये देखिए इससे नींबू का रस निकाल लूँगी। हाथों से भी हम नींबू का रस निकाल सकते हैं, पर हाथों से जब नींबू का रस निकालेंगे तब रस को छन्ना से छान लेंगे ताकि उसका बीज अचार में ना जाए। नींबू का रस तैयार है। अब मैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलूँगी। अचार बनाने के लिए सारा Ingrediants तैयार है। अब मैं एक एयर टाइट कंटेनर ली हूँ जिसे धोकर अच्छे से सुखा ली हूँ। अब इसमें मैं थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दूँगी। ये बिना तेल और मसाला का बहुत ही टेस्टी अचार होता है और झटपट से तैयार हो जाता है। थोड़ा सा नींबू डाली मैं, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च और डाली मैं और थोड़ा सा नींबू और डाल दूँगी मैं। और अब इसमें मैं नमक डाल दूँगी। थोड़ा सा नींबू का रस मैं डाल दूँगी और थोड़ा सा बचा लूँगी लास्ट में डालने के लिए। अब ऊपर से मैं सारी हरी मिर्च डाल दी और नींबू भी डाल दी मैं।
अब इसमें मैं बचा हुआ नींबू का रस डाल दूँगी और नमक डाल दूँगी। अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा डालें, नमक एक अच्छा प्रिजर्वेटिव भी है और इससे अचार का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब इसमें मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी, इससे इस अचार का कलर अच्छा आएगा। और चम्मच से मिक्स करने के बाद मैं इसमें ढक्कन लगा दूँगी और इसे इस तरह से सेक करूँगी। इससे क्या होगा कि नींबू का रस और नमक भी पूरे अचार में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। जब भी अचार खाने के लिए निकालने जाएं तो सबसे पहले अचार के शीशी को इस तरह से सेक कर लें ताकि नींबू का रस ऊपर और नीचे अच्छे से मिल जाए और तब अचार निकाल कर खाएं। नींबू और हरी मिर्च का चटपटा अचार बनकर तैयार है। ये देखिए, ये कितना खूबसूरत दिख रहा है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर चावल के साथ खाएं, ये बहुत ही टेस्टी होता है। आप यदि इसे फ्रिज में रखेंगे तो ये 7 से 8 दिनों तक ख़राब नहीं होगा, पर यदि 2 से 3 दिनों तक इसे धूप में सुखा लेंगे तो ये महीने भर तक ख़राब नहीं होगा। ये बहुत ही टेस्टी है, आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।